एक लड़का 10,000 रुपे पर 3 महा के हिसाब से नोकरी किया करता था लेकिन जिसके हाँ नोकरी करता था उसके हाँ बड़ी मातरा में कैस जो पैसा होता है उसको जमा करने केले बैंक में जाया करता था जब बैंक में आना जाना लगा होता था तो कैस काउंटर पर एक लड़की बैठी थी उसको देखकर लगता था कि इस लड़की के पास कितना सारा पैसा होगा यहां से बाचीत का सिलसिला सुरू होता है यह तो दोनों के बीच में दोस्ती हो जाती है दोनों में प्यार हो जाता है, एक दूसरे से मुलाकाते होती है अभी मैज साथ दिन ही हुए थे, अभी बाचीत का सिलसिला होता है साथ वे दिन ही वह है, लड़के अपना घर छोड़ आती है महां से जितना भी सोना चांदी घर में रखा होता है घर से अपना सब कुछ छोड़ कर उसके पास आ जाती है और सोना चांदी अपने साथ ले आती है वह कहती है कि मैं अपना सब कुछ छोड़ के तुम्हार पास आई हूँ लड़का कहता है कि जो तुम यह सोना चांदी लेकर आई हो तो यह सब वही रखके आओ फिर मेरे साथ रहना, इस लड़के की उस दिन किसमत बदलने वाली थी, सच में बदल भी जाती है, उस लड़के से वह साधी कर लेती है, साधी हो जाती है लड़के का नाम होता है अर्मान मलिक लड़की का नाम पायल मलिक अर्मान मलिक का असली नाम संदीप मलिक कुछ सालों बाद उसका एक बेटा पैदा होता है तब बेटा एक साल का हो जाता है तो उसके जनम दिन मना रहे थे कुछ खास मेमान भी आते हैं और कुछ खास मेमान में कृतिका मलिक जो पायल मलिक की दोस्त आती है जैसे कि पायल मलिक की दोस्त कृतिका मलिक आती है अर्मान मलिक को कृतिका मलिक से प्यार हो जाता है और जैसे कि पायल मलिक से साथ दिन में प्यार हो जाता है वैसे ही कृतिका से साधी करने में साथ दिन लगते हैं एक व्यक्ति की दो पत्निया और कहते हैं हिंदुरीती रिवाज से एक आदमी दो साधिया नहीं कर सकता लेकिन अर्मान मली के एक इंटर्यू में खुद कहता है कि वैं जाट कम्यूनिटी से ब्लोंग करता है 2019 का एक मामला था कि अर्मान मलीक ने अपनी नौकरानी के साथ रेप किया बस यह कहानी अर्मान मलीक पायल मलीक और कृतिका मलीक के बारे में क्या अर्मान मलिक ने उस नौकरानी के साथ रेप किया था या नहीं इस वीडियो के माध्यम से जानने की कोशिस करेंगे यह एक सची गटना है जो हाल फिलाल की चर्चा बनी हुई है 21 जून 2024 जीयो सीनेमा पर बिग बोस और टेटी सिजन 3 सुरू होता है इस समय अर्मान मलिक में पायल मलिक, कृतिका मलिक इस सौ में सामिल होता है इस सिजन में अर्मान मलिक अपनी दोनों पतनियों के साथ सामिल होता है इसमें एक परकिरिया चलती है जो की टास्क के रूप में होती है किसी को नॉमिनेट करना होता है घर से बेगर होता है या ऐसे भी लोग बहार की दुनिया से अलग होते है इन्हें बहार की दुनिया के बारे में कुछ नहीं मालूम होता है जब से बिग बोस हाउस में जाते हैं वहां रहने तक बिग बॉस घर में बहुत कैमरे लगे होते हैं जब सब कैमरे की निगरानी में रहते हैं इसमें दो दोस्त होते हैं एक लवके सकटारिया दूसरा विसाल पांडे होते हैं दोनों दोस्त बात कर रहे होते हैं जब करतीका का आना जाना लगा रहता है जैसे कि जिम करना, खाना, खाना, बहार गूमना, सब बिक बोस घर में सब के सामने चलता रहता है विसाल पांडे और लवकेस कटारिया कैसे बैठे हैं? विसाल पांडे और लवकेस कटारिया बैठे होते हैं तो विसाल बोलता है कि मुझे भाबी अच्छी लगती है उसने यह बात दीरे से लवकेस के कान में बोली थी लवकेस ने इस पर थोड़ा सा एतराज किया कटारिया ने जैसे सुना अपने कानों से वैसे ही कैमरे देख भी रहे थे और सुन भी रहे थे वहें वहाँ पर पूरी तरह से रिकोर्ड हो जाते हैं जैसे ही पाल मलिक अश्टेज पर आकर बोलती है कि विसाल पांडे ने कृतिका को ऐसा बोला है तो इतना सुनते ही अर्मान मलिक को विसाल पर गुसा आ जाता है जब लगेस से पूछा जाता है कि विसाल ने तुम्हारे कान में यह बोला था कि नहीं तो love case बोलता है कि हाँ, बोला था मैंने उसको कहा भी था कि भाई क्या बोल रहा है तो विसाल बोलता है कि मैं उस तरीके से नहीं कह रहा हूँ उस way में नहीं बोल रहा हूँ good way में, यानी कि normally जैसे बोलते है मेरा कहने का कोई गलत मतलब नहीं है अर्मान मलिक और विसाल पांडे में फिर जंक छिड़ जाती है फिर आपस में गाली गलोच होती है अर्मान मलिक को उस बीच इतना गुसा आजाता है कि वे गुसे में गुसे पर काबू नहीं कर पाता और विसाल पांडे को एक थापड जड़ देता है जो की OTT सिजन 3 में सेलेक्ट होते हैं विसाल पांडे उसको जब थपड लगता है तो उसकी गुंज पूरे हिंदुस्तान में गुंज दिया है कि किस तरह से अर्मान मलिक ने विग बोस घर का नियम का उलंगन कर विसाल पांडे को थपड मारा है जब बिग बोस हाउस में कैमरे में केद वैकिल्प सामने आती है तो पता चलता है कि विसाल पांडे ने उस तरह से नहीं बोला था उसने गलत वे में केमेंट नहीं किया था विसाल पांडे का कहने का मतलब वह नहीं था जो अर्मान मलिक ने समझा अर्मान मलिक को सचाई का पता चलता है तो अर्मान मलिक को ऐसास होता है कि उसने यह गलत किया बर जो बिक बोस से भार की दुनिया जो बिक बोस देख रहे हैं हजारों करोडों लोग अपनी परतिक्रिया देनी सुरू कर देते हैं तब सोसल मीडिया पर लोग अर्मान मलिक की नीजी जिन्दगी के बारे में जानने की कोशिस करते हैं उसकी जिन्दगी में जाकना सुरू कर देते हैं फिर अर्मान मलिक की जिंद्गी का एक ऐसा पन्ना खुल कर सामने आता है कि उसकी जिंद्गी एक दल्दल की और जाती नजर आती है दरसल यह कहानी शुरू होती है एक 11 साल की लड़की प्लिस को एक रिपोर्ट देती है दिल्ली का एक थाना लगता है जो की निह थाना लगता है उसमें बताया जाता है कि तेन भाई उसके लग रहने लगते हैं वह मा और चोटे भाई के साथ रहती है घर की स्तिती जादा अच्छी नहीं होती है इसलिए घर के कामों के लिए इधर उदर गूमती रहती है फिर वह अर्मान मलिक के घर पर काम करना इसकी दूसरी बीवी साल 2018 में पायल मलिक अर्मान मलिक का जो बेटा चीकु के जनम दिन पर पायल की खास दोस्त किरतिका आती है वह अर्मान मलिक से साथ दिन में साधी कर लेती है जो चीकु की देख बाल के लिए अर्मान मलिक ने एक नोकरानी रखी हुई थी साल 2018 में अर पर अकेले अर्मान मलिक होते हैं और जो 11 साल की लड़की नोकरानी होती है वै भी घर पर होती है यह मेडिया रूपी यानि कि सोसल मेडिया पर यह खबर चल रही है साथ ही सोसल मीडिया पर एक FIRE कोपी वाइरल हो रही है उसमें भी यह सब लिखा हुआ है यहां पर 11 साल की लड़की नाबालिक लड़की को एक ड्रक्ष का इंजक्सन दिया जाता है जिसमें बताया जाता है कि अर्मान मलिक जब लड़की को नसे का इंजक्सन देते हैं तो लड़की को नसा हो जाता है तो उसके साथ रेप कर बैठते हैं अब वह लड़की डर जाते हैं क् कि उसके साथ एक दो बार मारपीट भी की जाती है जो कि सोसल मेडिया पर बताया जा रहा है जब वे डर की वज़े से अपने परिवार में नहीं बताती तो सामने वाले के अंदर और इमत बढ़ जाती है जब पारी सर से उपर चला जाता है तो आदमी का रियक्षन तभी आता है कहा जाता है कि उसके साथ बार-बार रेप किया गया था तब यह लड़की 7 जून 2019 को दिल्ली के एक निहाल वियार थाने में रिपोर्ट लिखाती है फिर एफायर दर्ज होने के बाद मामला प्लीस तक पहुँच जाता है जो भी कारवाई होती है तो प्लीस करती है तब बयान दिये जाते हैं इसमें पता चलता है कि इसमें पाईल मलिक भी सामिल होती है पाईल मलिक को पता होता है वह अपने पती को सपोर्ट करती है अब जब यह मामला अदालत पहुँच जाता है तब चार्स सीट लग जाती है आरोपी को 23 सितंबर 2019 को अर्मान मलिक को गिरप कर देते हैं और उन्हें जमानत मिल जाती है इसके बाद या फिर से अपनी जिन्दगी में वापस लोट आते हैं जैसे कि वीडियो बनाते हैं अपने परिवार की दिन्चरिया दिखाते हैं चाए इंस्टाग्राम हो फेस्बूक हो या अन्ने सोसल प्लेटफोर्म हो उन पर ब है दोर रहा कि उनके मीलियंस में फोलोवर्स है करोडों लोग चाने वाले हैं साथ ही जो उनकी पतनी पायल मलिक है वह भी ब्लोगिंग करती है और अच्छी खासी इंकम हो जाते हैं सुना है 200 क्रोड के आसपास कि इनकी इंकम होती है इन्होंने एक इंट्रिव्यों के दोर अनिंसे पूछा भी गया कि जो आप पर एक साल एक ग्यारा साल की लड़की के साथ रेप का आरोप लगा है क्या वह सच है तो अर्मान मलिक इस पर बोलते है कि मुझे कानून पर पूरा भुरोसा है और जो आरप मुझे पर लगे है वह गलत है दूद का दूद पानी का पा जाया गया है जो सच है वह कभी तो सामने आएगा इससे यह तो पता चलता है कि कैसे यानि की मुकदमा अर्मान मलिक पर तो है यह रेप कितना सच है और कितना नहीं यह आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताए आपकी क्या राय है इस अस्टोरी के बारे में और अर्मान मलिक और उसकी पतनी के बारे में क्या कहना चाहेंगे आप 11 साल की नाबालिक लड़की को नया मिलना चाहिए या नहीं इसके बारे में आपका क्या कहना कॉमेंट सेक्षन में जरूर बताना